नवस्कार, ATN लाइब में आपका स्वागत है और मैं कैलास कस्थप आज फिर एक नई खबर के साथ आपके सामने हाजिर हूँ और आज जो खबर है वो बढ़रिया विधान सभा से ही जुड़ा हुआ है कल से जिस तरह से बढ़रिया में उठा पटक और वहां पे जो वाद विवाद का जो दौर चला है उसी पे हम बाचित करेंगे जदू के वरिष्ट नेता और पुर्व जिलाध्यक्च चंद्रकेतु जी से जिस तरह से बढ़रिया में सब कुछ चल रहा है एन चुनाओ के पहले कुछ दिनों में ही यह कुछ महीनों के बाद नहीं कुछ दिनों में अब चुनाओ की घोसरा हो चुनाओ होने वाले हैं और इस प्रस्तिति में जब वहां के बिधायक बढ़रिया प्रखंड प्रमुख जो हैं उनके खिलाफ चले जाते हैं फिर उनका प्रमुख का आरोफ है कि जो बिधायक हैं वही हमको गिराने के लिए स्वेम लोगों वीडिसी सदस्यों के पास जा रहा हैं उनके सिगनेचर कर नहीं कर रहा है उनकी जाली सिगनेचर तक वह करवा रहा है यह क्या चल रहा है ऐसे कैसे होगा चुनाओ कि इसमें अटादी है कि यह थोड़े दर पहले मेरी मुलकात भी हुई थी तो बात भी हुई थी लेकिन देखिए यह जो प्रस्णाब कर रहे हैं मामला उतना गंभी नहीं है हाँ हो सकता है कि आपसे उनलों को कहीं कोई कोई गैप हो और हमें लगता है कि चुनाओ से पहले वह सारी गैप भर जाए देगी कहीं कोई मैसेज महां से नहीं जाएगा हमें यह लगता है सर यह हमारा मामला नहीं है मेडिया का मामला नहीं है यह मामला प्रखंड प्रमुख के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है और उसमें जो नर्तित्व है वो विधायक जी कर रहा है तो यह मामला आपसे भी जुड़ा हुआ है अगर जो सिटिंग विधाय और उ इस तरह से विश्वास प्रस्ताव आ चुका है वो पेपर हमने भी देखा है वो खबरे चल रही है आखबारों में भी छपा हुआ है अब अगर प्रखंड प्रमुख के समर्थुकों के द्वारा बिधायक जी का पुतला अगर जला दिया जाता है तो यह क्या असर डालेगा आने वाले चुदाओं देखिए सबसे पहली बात यह है कि प्रखंड प्रमुख के खिलाब जो अभिश्वास प्रस्ताव जो लाया जा रहा है या या उन्होंने जो लोग लाया है उसमें कहीं से बिधायक और किसी का कोई हाथ नहीं उसमें जब भी अभिश्वास प्रस्त जी का कहीं कहीं कोई भी ऐसा रोल होगा जिसके चलते उनके पुतला दहन का वहां कार्शक्रम होगा मुझे नहीं लगता है लेकिन जिस तरह से बीजेपी के जो वरिष्ट अधिकारी प्रखंड के अधिकारी से कल हमारी बात चीत होई और उन लोगों का कहना है कि हमें ये दारूबाज विधायक ये ब्यान है उनका ये मैं नहीं कह रहा हूँ आपको समझना होगा कि जब मीडिया के माईक पे आ करके और कोई व्यक्ति एक चुने हुए विधायक को अगर इस तरह से कहता है तो मामला कहीं न कहीं गंभीर हो जाता है और बरतवान विधायक के खिल दोंकिया गंभीर तो मुझे लगता है कि आजकल गंभीरता बहुत कम लोगों में हैं बहुत सारे ऐसे लीडर्स हमारे हैं बहुत ऐसे वर्कर्स हैं जिसके सामने अगर माई को गर अलग जाता है तो उनको बोलने के लिए कहीं कुछ बोलने लगते हैं कहीं गंभिरता उनकी है नहीं तो जहां तक गंभिरता की बात है बिधायक जी को लोगों ने जो कहा यह कहीं स तो मुझे मेरा ये दावा है कि मेरे दल के 80% लोगों कार्ज करताओं का पटना जाना और पटना की राजनी तो बंध हो जाएगी तो इसलिए साम बहादूर सिंग्ग के पक्ष में या विपक्ष में ऐसी बातें नहीं बोलना जाएगी आप पुरू जिला धक्ष हैं और बड़े सधे सधाये राजनीता भी माना जाता है आपको आपकी अच्छी पकड़ भी है अगर ये सब मामला आया हुआ है तो ये दल के लिए घातक नहीं है ये मामला आया हुआ है सर इसको अपने जरनदाज नहीं कर सकते हैं लेकि ये दल के ये प्रयास होगा कि ये घातक न बने इसको जहां भी है वही हम लोग उसको रोके और रोके ये ये सिर्फ साम बहादूर जी तक ही सिमित नहीं है अभी चंद रोज पहले जब माननीय स्वास्त मंत्री मंगल पांडे जी आये थे और माराज गंज में वहब ये कारिक्रम था वहाँ जी एनेम कॉलेज का उन्होंने उद्गाटन किया उस समय भी बात खड़ा हुआ था उस समय जो वहाँ के अस्थानिये विधायक हैं नरायन सा उनका वो मंच पे जो भी नाम लगा हुआ था सारे लोगों का नाम था लेकि उनका नाम नहीं था वहाँ पर उनके कारिक करता होने हंगामा मचा दिया इस तरह से जो बाते सामने आ रही है यह तो कहीं से सुम लक्षान इसको नहीं माना जाए अस्थानिये विधायक का नाम नहोंना गलत बात है नाम होना चाहिए लेकिन हमें यह लगता है कि कोई जान बुझकरों वहाँ यह बात नहीं थी वह ट कि हमें आ रहाएँ मानिय मंतरी ज़िस से हमारी विधान बुझा नहीं हो सकता है और नहीं मानिये दोनों सानसत और महाराजगस और वहां के जो मानिये दोनों विधायके हमने नाम चप्वा दिया जो सिला लेख हो नहीं चला हो तो कहीं से सोषी समझी ये साजिस नहीं थी अब यह बढ़रिया पर आपने लोगों ने क्या सोचा है कि यह आग सांत होगा यह आग और बढ़ेगा बढ़रिया पर तो आप सुरी सभी पूछते रहे हमने यह कहा कि बढ़रिया में आग नहीं बढ़ागा जैसे भी होगा वो सांत हो जाएगा चलिए ये आग सांत हो ये सब की कामना है और सब ही लोग चाहते हैं लेकिन जिस तरह से बढ़रिया में कल जो जो राजितिक महौल वहां पे दिखाई दिया है उसके बाद अभी बिधायक जी से हमारी बात्चीत नहीं हुई है बिधायक जी क्या कहते हैं उनका क्या वक्तब है वो सामने आने के बाद इसमें से सचाई आएगा हलाकि जो प्रखंड प्रमुख है उनका कहना है कि सब कुछ एकदम साफ तोर पे जब कि कई BDC सदस्यों ने भी कहा है कि बिधायक जी स्वैम लोगों के यहां जा करके सिकनेच नहीं कर रहा है उनका वो जाली सिकनेचर कर यह बहुत बड़ा गंभीर आरोप है अब इस पर विधायक जी क्या बोलते हैं उसके बाद ही असपश्ट हो पाएगा कि बढ़रिया की जो राजनितिक जो आग है वो सांत होगी या और बढ़ेगी इस चुनाओ के महाल में हलाक कि चद्रकितु जी ने इसे संभालने का बहुत काम किया है और हमारी सुबकामना है उनके साथ कि वो इसे संभाल सके चुनाओ के एन वक्त पहले इस तरह की ब्यानबाजी या इस तरह का आरोप प्रतियारोप यह किसी भी ना तो गठवंदर के लिए जाईज है और ना ही कि किसी दल के लिए जाईगी